हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल यूनिवर्स क्लासेस में। मैं राम सिंह अभी आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीटेट 2016 के आए हुए ईवीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। इससे पहले हमने 2016 के ही 15 क्वेश्चन को डिस्कस किया था। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। और आज हम उसी में पार्ट टू की बात करेंगे, जिसमें हम लोग पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि सोलह के ही हैं। तो दोस्त, आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो कॉपी पेन लेके बैठे हैं, जिससे कि आप क्वेश्चन के साथ जो व्याख्या होती है उसको आप नोट कर पाएँ, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, सूर्य से निकटतम ग्रह कौन है? मंगल, बृहस्पति, शुक्र, बुध। आप अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं या फिर अपना अपना आंसर आप नोट कर सकते हैं। जितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं कमेंट जरूर करें। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बुध है। तो आप ये जान लीजिए कि सबसे दूर कौन सा ग्रह है। तो सबसे तो जो दूर ग्रह ग्रह है वो वरुण है, यानी कि सबसे नज़दीक जो है शुक्र, बुध बुध है और सबसे दूर जो है वरुण है। और जो ग्रहों का बढ़ता हुआ क्रम है वो बुध है, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। और शुक्र को भोर या सांझ का तारा कहते हैं और शुक्र को ही पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिर राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यूपी टेट का फेवरेट है। ये कई बार पेपर में आ चुका है, राजस्थान में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में। तो ये एक ट्रिक आप ध्यान रखिए, ग से गिर, ग से गुजरात। ये गुजरात में स्थित है और इसकी जो है स्थापना 1965 में, 1965 में हुई थी और ये गुजरात के कठियावाड़ ज़िले में है और यह बब्बर शेरों के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरीक्षण विधि की विशेषता नहीं है। यहाँ नहीं है पूछा है, पेपर में ध्यान से देखिए, नहीं है, हाँ है, क्या है। यह एक मनोवैज्ञानिक विधि है, यह प्रत्यक्ष अनुभव पर आधारित है, यह एक बाल केंद्रित विधि है जिसमें एक एक शिक्षक, इसमें कुछ छूट गया है, शिक्षक, एक शिक्षक जो है प्रशासक के रूप में होता है। यह एक बाल केंद्रित विधि है जिसमें शिक्षक प्रशासक के रूप में होता है। ऑप्शन नंबर डी है, यह विधि विभिन्न सर्वेक्षणों द्वारा अपनाई जाती है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों, यदि आप सीटेट का एग्जाम दे रहे हैं या फिर टेट का देने जा रहे हैं तो इसमें आप ध्यान रखिए, कोई भी ऑप्शन यदि किसी बच्चे के खिलाफ है, यानी कि उसको अपोजिट है, तो ऑप्शन हमेशा गलत होता है। जिस तरह इसमें दिया गया है प्रशासक शब्द का प्रयोग किया गया है, तो ये सरासर गलत है, ऐसा नहीं होता है। शिक्षक शिक्षक कभी भी प्रशासक की भूमिका में नहीं होता है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाहनी ईंधनों में से किसको आजकल पर्यावरण स्नेही माना जाता है, यानी कि जो पर्यावरण के लिए अनुकूल है और कम से कम पर्यावरण प्रदूषण करता है, उसमें से कौन सा है? डीजल, पेट्रोल, द्रवित पेट्रोलियम गैस या फिर संपीड़ित पेट्रोलियम गैस। ये जो द्रवित पेट्रोलियम गैस है इसी को हम लोग एलपीजी बोलते हैं, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। ये जो सीएनजी है इसको हम लोग कंप्रेस्ड नेचुरल गैस या इसी का हिंदी नाम है संपीड़ित प्राकृतिक गैस। तो दोस्त इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी सीएनजी। अगला क्वेश्चन है, किसी परितंत्र में तत्वों का चक्रण कहलाता है जैव भू रासायनिक चक्र, भूवैज्ञानिक चक्र, रासायनिक चक्र या फिर इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये कहलाता है जैव भू रासायनिक चक्र। और ये होता क्या है, ये सभी जीवों को मुख्यतः चार तत्वों की आवश्यकता होती है, आपको मालूम है। ये तत्व हैं कार्बन है, कार्बन के साथ साथ नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन है, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये चार तत्वों की आवश्यकता होती है सभी जीवों को। तथा वातावरण में जीवों और जीवों से वातावरण के स्थानांतरित ये सभी होते रहते हैं और यही क्या है, जैव रासायनिक चक्र है। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे या कौन है? हेमो हेमवती नंदन बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा या फिर मदर टेरेसा या फिर महात्मा गांधी। तो इसका जो राइट आंसर है option number B Sunderlal Bahuguna. आइए देखते हैं ये सुंदरलाल बहुगुणा ने क्या किया था कि 1973 में जो पेड़ की कटाई हो रही थी उसका विरोध किया था और इसके लिए क्या कहते हैं उन्होंने पेड़ों से चिपक करके इसका विरोध जताया था। और ये कहाँ हुआ था? ये उत्तराखंड में हुआ था। उत्तराखंड से एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन ये बनता है कि फूलों की घाटी कहाँ स्थित है, तो ये उत्तराखंड में ही स्थित है। आपको कमेंट करना है कि उत्तराखंड में किस जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या है? विटामिन है, प्रोटीन है, वसा है या फिर कार्बोहाइड्रेट है। तो इंसुलिन की जो रासायनिक प्रकृति है वो एक प्रोटीन की प्रकृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है मूल शीर्ष में, परागकणों में, तने में या फिर परागकोश में। तो ये जो होता है परागकोश में होता है। ज्वर नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि कौन सी है? ब्रूफेन, बी कॉम्प्लेक्स, पैरासीटामोल या फिर लिव 52। तो आपको मालूम होगा ये पैरासीटामोल सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। दोस्त आप कभी भी किसी भी दवा का प्रयोग करें तो बिना डॉक्टर के सलाह के उस दवा को यूज ना करें, अन्यथा उसका साइड इफेक्ट हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता हैं। जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता क्या हैं? सर्व मांसाहारी, सर्वाहारी, शाकाहारी या फिर डेट्रीटिवोर। तो इसमें जो होता है प्राथमिक उपभोक्ता ये शाकाहारी होता है। Option number C will be right answer. वो कैसे होता है? जो उत्पादक होता है वो उत्पादक फिर प्रथम उपभोक्ता, उसके बाद द्वितीय उपभोक्ता। जो सेकंड उपभोक्ता होता है ये मांसाहारी होता है, ये सेकंड उपभोक्ता होता है। और जो सर्वाहारी होता है वो तृतीयक में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दही निर्माण हेतु कौन सूक्ष्म जीव उत्तरदायी है? एस्परजिलस, स्ट्रेप्टोकोकस, रेट्रोवायरस या फिर लैक्टोबैसिलस। आपको मालूम होगा इसमें जो है लैक्टोबैसिलस के कारण जो है दही जो है जमता है, या दूध से दही के निर्माण लैक्टोबैसिलस वायरस से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? Landsteiner, Jennings, Banting and Best, Karl Marx. ये किया था कार्ल लैंडस्टीनर ने, और उन्होंने बताया था कि चार ब्लड ग्रुप हैं, ए, बी, ए बी और ओ। जो ओ होता है वो सर्वदाता होता है और जो ए बी होता है वो सर्वग्राही होता है, यानी कि ओ जो है वो सबसे ब्लड ले सकता है लेकिन सबको दे, और ए बी जो होता है सबसे ले सकता है। अगला क्वेश्चन है, प्याज, आलू, अदरक क्या हैं? जड़ हैं, तना है, अपस्थानिक जड़ें हैं या फिर शल्क पत्र हैं। तो प्याज, आलू और अदरक है एक तना का एग्जाम्पल है। और इसका एक ट्रिक होता है, हद कर दी आपने, हद कर दी आपने। इसे आप जितने हैं तना, हद से हल्दी हो गया, और द से अदरक हो गया, अ से आलू हो गया, प से प्याज हो गया, हद कर दिया आपने। इसे ये क्या है? ये तना के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिकीय जीव है, यानी एक कोशिकीय इसमें जीव कौन सा है? स्पायरोगायरा, विषाणु, पैरामीशियम, हाइड्रा। तो ये पैरामीशियम जो है ये एक कोशिकीय जीव है। नेक्स्ट और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप उत्पाद साबुन का विस्थापन, यानी कि साबुन की जगह इसको यूज किया जा सकता है? रुद्राक्ष, रीठा, तेंदु या फिर उपयुक्त सभी। तो आप जानते हैं रीठा जो है काफ़ी पहले से यूज होता रहा है और रीठा जो है साबुन का विस्थापन है। रीठा से क्या होता है? ये पादप उत्पाद है जो साबुन को विस्थापित कर देता है और रीठा का प्रयोग बालों को, बालों के संरक्षण के लिए सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। तो ये पंद्रह क्वेश्चन थे 2016 के ईवीएस के। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।